हर साल भादों का महीना आते ही लोग गणेश चतुर्थी को लेकर उत्साहित होने लगते हैं। मन ही मन में गणेश जी के विराजमान को लेकर सोचना शुरू कर देते हैं और गणेश चतुर्थी आते ही बड़े ही हर्षोल्लास के साथ अपने घरों, दफ्तरों, गली मोहल्लों में गणपति जी की पंडाल सजाते हैं। इस बार देश व विदेश में भी गणेश चतुर्थी बड़े ही धूमधाम से मनाई जा रही है। गणेश चतुर्थी को धूम और अलौकिक साज सज्जा दिखाने के लिए हम आपको लेकर चलते हैं हरियाणा के गुरुग्राम में, जहां डीएलएफ फेज टू में गणेश चतुर्थी का भव्य नजारा देखने को मिला।
भगवान गणेश जी के स्वागत के लिए चारों तरफ फूलों से सुशोभित पंडाल तैयार की गई। गणपति जी की पंडाल में चारों तरफ से सजाया गया और ढोल नगाड़ों और सांस्कृतिक नृत्य के साथ पंडाल को भक्ति में बनाया गया। मैं आपको बताते चले कि नरेश शर्मा, उनकी धर्म पत्नी और उनके बेटे ऋषभ शर्मा व बहू आकांक्षा शर्मा नौ सालों से डेढ़ दिन के लिए गणपति बापा को पूरे विधि विधान हवन पूजा के साथ विराजमान करते हैं और उनकी पूजा पाठ करते हैं। आप इन तस्वीरों में देख सकते हैं कि गणपति बापा को पूरे आदर भाव और ढोल नगाड़ों के साथ पंडाल में लाया जा रहा है। दरवाजे से ही बापा को फूलों की वर्षा कर ढोल नगाड़ों के बीच मराठी कल्चर के साथ स्वागत किया गया। गजानन गणेश को लड्डू का और पसंदीदा मोदक का भोग लगाया गया। पंडित जी ने पूरे विधि विधान से हवन पूजा की। गजानन के विराजमान के साथ ही गणपति बापा के गानों पर मराठी डांसरों ने डांस किया और डांसरों की पूरी टोली ने कार्यक्रम में चार चांद लगा दिए। शर्मा परिवार ने भी बापा के स्वागत में डांस किया। बापा के विराजमान के साथ ही शर्मा हाउस में लगातार डेढ़ दिन तक भगवान गणेश जी की विधिवत रूप से पूजा की जाएगी। इसके बाद गणेश प्रतिमा का विसर्जन किया जाएगा। वही आपको बताते चले कि भगवान श्री गणेश को हिंदू धर्म में देवताओं में प्रथम माना गया है। देवताओं में सबसे पहले पूजने वाले भगवान गणेश जी है। हिंदू धर्म के अनुसार प्रत्येक शुभ कार्य से पहले सर्वप्रथम भगवान गणेश जी की पूजा का विधान है। इस आयोजन में महाराष्ट्र से आई हुई टीम और उनके द्वारा प्रस्तुत नृत्य ने लोगों का खूब मनोरंजन किया। चारों तरफ गणपति बाप्पा मोरिया के स्वर सुनाई दे रहे थे। सभी लोग गणपति बाप्पा के स्वागत में भाव विभोर होकर नाच गा रहे थे। ऐसे बीच शर्मा परिवार के कर्ता धर्ता नरेश शर्मा ने कहा कि हम 10 सालों से गणपति बापा को विराजमान करते आ रहे हैं। हमने सच्चे दिल से जो भी गणपति बापा से मांगा है, उनके आशीर्वाद से हमें जरूर मिला है। वहीं उन्होंने ये भी बताया कि हमने गणपति बापा के स्वागत में मुंबई के कल्चर को देखते हुए मुंबई से कई कलाकारों को बुलाया है, क्योंकि कहा जाता है कि मुंबई में बापा को बहुत ही धूमधाम से विराजमान किया जाता है, इसलिए कोई कमी बापा के इस कार्य में ना हो, उनके स्वागत के लिए बेस्ट नृत्य कलाकारों को आमंत्रित किया गया है। INBCN NEWS के लिए गुरुग्राम से ब्रजेश कुमार की रिपोर्ट।